तो दोस्तों IPL 2023 के Points Table में ज़बरदस्त बदलाव देखने को मिल रहे हैं, जहां आज IPL 2023 का दसवां मैच सनराइजर्स हैदराबाद बनाम लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच खेला गया और इस मैच में लखनऊ सुपर जायंट्स ने सनराइजर्स हैदराबाद को हराकर Points Table में पहले पायदान पर पहुंच गई। तो इस सनराइजर्स हैदराबाद Points Table में सबसे आखिरी पायदान पर है। तो ऐसे में Points Table में कौन सी टीम कितने अंकों के साथ किस पायदान पर है, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर आपको पल पल की अपडेट मिलती रहेगी। अब Telegram की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों Points Table में दसवें पायदान पर है आज का मैच हारने वाली टीम सनराइजर्स हैदराबाद। सनराइजर्स हैदराबाद ने अब तक दो मैच खेले और इस टीम को दोनों मैच में जो है हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल जीरो अंक है, तो इस टीम का जो नेट रन रेट है माइनस में काफी खराब है। अब इस टीम का जो अगला मुकाबला होने वाला है वो पंजाब किंग के साथ होने वाला है। Points Table में नौवें पायदान पर जो है मुंबई इंडियंस है। मुंबई इंडियंस ने अब तक एक मैच खेला है और उस मैच में जो है इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल जीरो अंक है, तो इस टीम का जो नेट रन रेट है माइनस में minus one point nine eight one Mumbai Indians का नेट रन रेट है। Points Table में जो है आठवें पायदान पर है डेविड वार्नर की कप्तानी वाली टीम दिल्ली कैपिटल। दिल्ली कैपिटल ने अब तक दो मैच खेले हैं और इस टीम को दो के दोनों मैच में जो है हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल जीरो अंक हैं, तो नेट रन रेट जो इस टीम का है माइनस में minus one point seven zero three Delhi Capital का नेट रन रेट है, जो कि काफी खराब है। Points Table में जो है सातवें पायदान पर है Royal Challengers Bangalore. Royal Challengers Bangalore अब तक दो मैच खेले है और इन दो मैचों में से एक मैच में जीत हासिल की है, जबकि एक मैच में जो है इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल दो अंक हैं, तो इस टीम का जो नेट रन रेट है माइनस में minus one point two five six Royal Challengers Bangalore का नेट रन रेट है। Points Table में छठे नंबर पर है महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी वाली team Chennai Super King. Chennai Super King ने अब तक दो मैच खेला है और इन दो मैचों में से एक मैच में जीत हासिल की है, जबकि एक मैच में जो है इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल दो अंक हैं, तो इन नेट रन रेट जो है प्लस में plus zero point zero three six इस टीम का नेट रन रेट है। Points Table में पांचवें पायदान पर है राजस्थान रॉयल्स। राजस्थान रॉयल्स ने अब तक दो मैच खेले और इन दो मैचों में से एक मैच में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि एक मैच में इस टीम को जीत मिली है। जहां इस टीम के पास टोटल दो अंक हैं, तो इस टीम का जो नेट रन रेट है प्लस में plus one point six seven five इस टीम का नेट रन रेट है। Points table में चौथे पायदान पर जो है Kolkata Knight Riders. Kolkata Knight Riders ने अब तक दो मैच खेले और इन दो मैचों में से एक मैच में जीत हासिल की है, जबकि एक मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल दो अंक हैं, तो इस टीम का जो नेट रन रेट है प्लस में plus two point zero five six Kolkata Knight Riders का नेट रन रेट है, जो कि Rajasthan Royals, Chennai Super King और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर से काफी बेहतर है। तो वहीं Points Table में तीसरे पायदान पर है पंजाब किंग। शिखर धवन की कप्तानी वाली टीम पंजाब किंग ने अब तक दो मैच खेले और इस टीम को दो के दोनों मैच में जो है जीत हासिल हुई है। जहां इस टीम के पास टोटल चार अंक हैं, तो इस टीम का जो नेट रन रेट है प्लस में plus zero point three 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 इस टीम का नेट रन रेट है, जो कि थोड़ा बेहतर है। Points Table में दूसरे पायदान पर है हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली टीम गुजरात टाइटन। गुजरात टाइटन ने अब तक दो मैच खेले और इस टीम को दो के दोनों मैच में जीत मिली है। जहां इस टीम के पास टोटल चार अंक हैं, तो इस टीम का जो नेट रन रेट है प्लस में plus zero point seven zero zero इस टीम का नेट रन रेट है, जो कि पंजाब किंग से थोड़ा बेहतर है। तो वहीं Points Table में पहले पायदान पर पहुंच चुकी है आज का मैच जीतने वाली team Lucknow Super Giants. Lucknow Super Giants ने अब तक तीन मैच खेला और इन तीन मैचों में से दो मैच में जीत हासिल की है, जबकि एक मैच में जो है इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल चार अंक हैं, तो इस टीम का जो नेट रन रेट है प्लस में काफी ज्यादा बेहतरीन है। दोस्तों ये रहा IPL 2023 का नया Points Table, जो कि दसवें मैच लखनऊ सुपर जायंट्स बनाम सनराइजर्स हैदराबाद के बाद का है। तो आपको क्या लगता है, क्या सनराइजर्स हैदराबाद प्लेऑफ में क्वालिफाई कर पाएगी या फिर लखनऊ सुपर जायंट्स प्लेऑफ में सबसे पहले क्वालिफाई करेगी? कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपकी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.